नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आपको अपना fastag recharge kaise करना है airtel thanks app से। तो सबसे पहले आपको अपना ऐप यहाँ पे ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ऐप ओपन करेंगे आपको कुछ इस तरीके का होम पेज दिखेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट का ऑप्शन दिखेगा, इसमें आपको क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे थोड़ा सा और यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन दिख रहा है। मोर के ऑप्शन में आप क्लिक करेंगे, शॉर्टकट्स में मोर का ऑप्शन है, उसमें आप क्लिक करेंगे। उसमें क्लिक करने के बाद नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे ट्रैवल में आपको fastag recharge का एक ऑप्शन दिखेगा। इस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट your bank दिख रहा है। यहाँ पर से अपना आपको बैंक सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी बैंक का है, जैसे हमारा बजाज पे का था। और यहाँ पे व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर डाल लेना है, अपनी गाड़ी का नंबर डाल लेना है और नीचे प्रोसीड में क्लिक कर लेना है। प्रोसीड में क्लिक करने के बाद आप अपना fastag recharge कर सकते हैं। मिनिमम वन रुपीज़ से टेन थाउजेंड रुपीज़ मैक्सिमम आप एक बारी में कर सकते हैं। हम यहाँ पे जैसे अभी एग्जांपल के लिए आपको एक रुपये का recharge करके दिखाएंगे। आपको पे नाउ में क्लिक करना है, अपना यूपीआई पिन डालना है और आपका recharge हो जाएगा। और करंट बैलेंस भी आपका यहाँ पे दिख जाएगा। बैलेंस अभी हमारा टू सिक्सटी नाइन है।
तो इस तरीके से आप आसानी से अपना fastag recharge कर सकते हैं airtel thanks app से। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं अगली ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। धन्यवाद।